Welcome to GK GS with Manish sir. आज 5 मई 2023 है और आज के जितने भी महत्वपूर्ण करंट अफेयर हैं वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इसका पीडीएफ टेलीग्राम पे मिलेगा और टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो आइए शुरू करते हैं आज का महत्वपूर्ण करंट अफेयर। आज का पहला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय अग्निशामक दिवस कब मनाया गया है? तो यह मनाया गया है 4 मई को। साथियों, 4 मई को एक और दिवस मनाया गया है, विश्व कोयला खनिक दिवस। अब इस महीने में और कौन-कौन से महत्वपूर्ण दिवस मनाए गए? तो अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस 1 मई, विश्व टूना दिवस 2 मई, विश्व अस्थमा दिवस कब मनाया गया? तो 2 मई को मनाया गया और यह मई महीने के पहले मंगलवार को मनाया जाता है विश्व अस्थमा दिवस। विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस कब मनाया गया? तो 3 मई को मनाया गया। साथियों, मैंने कल ही बताया था आपका कि वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में भारत का रैंक क्या है 2023 में। तो आपको बताना है कमेंट बॉक्स में कि भारत का रैंक क्या है वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2023 में। वैसे प्रथम स्थान पर नॉर्वे है। कोयला खनिक दिवस कब मनाया गया? तो 4 मई को मनाया गया। अब अगला प्रश्न आपका है, हाल ही में किस देश के क्रिकेट खिलाड़ी शबनीम इस्माइल ने क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है? तो साथियों, शबनीम इस्माइल ने अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है। ये दक्षिण अफ्रीका की है। अब दक्षिण अफ्रीका की है तो दक्षिण अफ्रीका की राजधानी क्या है? Cape Town. दक्षिण अफ्रीका के प्रेसिडेंट कौन है? सिरिल रामफोसा। और यहाँ की करेंसी है साउथ अफ्रीकन रैंड। क्या है? तो साउथ अफ्रीकन रैंड। अब क्रिकेट, तो देखो क्रिकेट की सर्वोच्च संस्था का नाम है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल अर्थात आईसीसी। इसका हेडक्वार्टर है दुबई में और इसकी स्थापना हुई थी 15 जून 1909 को। और इसके चेयरपर्सन कौन है? तो ग्रेग बार्कले हैं आईसीसी के चेयरपर्सन। और इसके सीईओ कौन है? तो जियोफ एलर्डिस हैं आईसीसी के सीईओ। साथियों कौन है? तो जियोफ एलर्डिस। अब बीसीसीआई भारत में क्रिकेट को कंट्रोल करती है, तो बीसीसीआई का फुल फॉर्म क्या है? Board of control for cricket in India. इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में। कहाँ है? तो मुंबई में है। और इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 1928 में हुई थी। और बीसीसीआई के प्रेसिडेंट कौन है? तो रोजर बिन्नी है बीसीसीआई के प्रेसिडेंट। क्रिकेट का जन्मदाता कौन है? तो इंग्लैंड है क्रिकेट का जन्मदाता। दुनिया का पहला क्रिकेट क्लब, इसका नाम है हैम्बल्डन क्रिकेट क्लब, जिसकी स्थापना हुई थी 1760 में। जबकि दूसरा क्रिकेट क्लब का नाम है मैरीलिबोन क्रिकेट क्लब, इसकी स्थापना हुई थी 1787 में। क्रिकेट का पहला टेस्ट मैच कब हुआ था? तो 1877 में क्रिकेट का पहला टेस्ट मैच हुआ था और ये मेलबर्न और ऑस्ट्रेलिया के बीच हुआ था। साथियों कहाँ हुआ था? मेलबर्न में हुआ था, ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बीच। साथियों फिर से देखना, क्रिकेट का पहला टेस्ट मैच कब हुआ था? तो 1877 में हुआ था। और कहाँ हुआ था? मेलबर्न में हुआ था, ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बीच हुआ था। पहला एक दिवसीय मैच ये कहाँ हुआ था? मेलबर्न में, और ये इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच हुआ था 1971 में। जबकि पहला टेस्ट मैच कब हुआ था? 1877 में। और पहला एक दिवसीय मैच कब हुआ? 1971 में। प्रथम वर्ल्ड कप इंग्लैंड में हुआ था, वेस्टइंडीज और ऑस्ट्रेलिया के बीच कब हुआ था? तो 1975 में हुआ था। और माइक्रोसॉफ्ट की स्थापना भी हुई थी 1975 में। साथियों अब क्रिकेट में कुछ ट्रॉफी हैं, Ranji trophy, Irani trophy, Duleep trophy, C K Naidu trophy. कौन सा ट्रॉफी? तो C K Naidu trophy, Rani Jhansi trophy, Deodhar trophy साथियों, जी डी बिरला ट्रॉफी और रोहिंटन वारिया ट्रॉफी, ये सब का संबंध क्रिकेट से है साथियों। साथियों आपको बताना है कमेंट बॉक्स में कि संतोष ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है। अगला प्रश्न आपका है, हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा गीता कुर्मीकुला भीम बीमा योजना की शुरुआत की गई है? तो गीता कुर्मीकुला भीम योजना की शुरुआत की गई है तेलंगाना के द्वारा। साथियों आपको मैप में दिख रहा होगा ग्रीन कलर में, यही आपका है तेलंगाना। साथियों तेलंगाना की स्थापना हुई थी 2 जून 2014 को आंध्र प्रदेश से अलग होकर के, और आंध्र प्रदेश भाषा के आधार पर गठित होने वाला भारत का पहला राज्य है। तो आपको बताना है कि आंध्र प्रदेश की स्थापना कब हुई थी। गीता कुर्मीकुला भीम योजना साथियों ये है क्या? तो ये देखो, तारी तस्कर की आकस्मिक मृत्यु होने पर उसके परिवार को 5 लाख रुपए दी जाएगी अगर किसी भी तारी तस्कर की मृत्यु होती है तो। अब साथियों तेलंगाना में शुरू किया गया है, तो तेलंगाना की राजधानी है हैदराबाद। क्या है? हैदराबाद। तेलंगाना के गवर्नर हैं तमिलसाई सौंदरराजन और तेलंगाना के मुख्यमंत्री कौन हैं? तो के चंद्रशेखर राव हैं तेलंगाना के साथियों मुख्यमंत्री। तेलंगाना की स्थापना हुई थी 2 जून 2014 को। कब हुई? तो 2 जून 2014 को तेलंगाना की स्थापना हुई। कवाल वन्यजीव अभ्यारण्य, अमराबाद बाघ रिजर्व, कसु ब्रह्मानंद रेड्डी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तेलंगाना में है। चार मीनार हैदराबाद में स्थित है और इसे इसके निर्माणकर्ता कौन है? तो कुली कुतुब शाह ने चार मीनार का निर्माण करवाया था। और हैदराबाद कौन से रिवर के किनारे है? तो मूसी रिवर के किनारे है। हिमायत सागर और सरोवर नगर झील हैदराबाद में है। राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम हैदराबाद में है। पाक कला का शहर यूनेस्को का उपनाम है।
कोंडा पोचंपा सागर परियोजना गोदावरी रिवर पर तेलंगाना में है। कालेश्वरम परियोजना गोदावरी रिवर पर बन रहा है, किस राज्य में है? तेलंगाना में है। समकाका सागर सिंचाई परियोजना ये गोदावरी नदी के ऊपर मुलुगु जिले में बन रहा है, समकाका सिंचा-, सागर सिंचाई परियोजना। राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ है? तो हैदराबाद में है। और मैंने अभी तुरंत बताया कि हैदराबाद मूसी नदी के किनारे है। साथियों अगला प्रश्न है, केमरील, क्रेमलिन पर दो ड्रोन हमले के बाद रूस ने राष्ट्र रूस के राष्ट्रपति पुतिन की हत्या की कोशिश का आरोप किस देश पर लगाया गया है? तो साथियों रूस ने राष्ट्रपति पुतिन की हत्या का आरोप लगाया है यूक्रेन पर। यूक्रेन ने रूस के राष्ट्रपति की हत्या की कोशिश की है। क्रेमलिन साथियों कहाँ पर है? तो रूस की राजधानी मास्को में क्रेमलिन है, जहाँ के, जहाँ पर रूस के राष्ट्रपति रहते हैं। तो साथियों यूक्रेन ने साथियों हमला किया, ऐसा आरोप लगाया गया है। तो यूक्रेन की राजधानी क्या है? कीव। और यूक्रेन, तो यूक्रेन के राष्ट्रपति कौन है, इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। और आपको दिख रहा होगा इमेज में, यही है साथियों क्रेमलिन, जिस पर अभी ड्रोन हमले हुए थे, लेकिन रूस के एयर डिफेंस सिस्टम ने उसे ध्वस्त कर दिया साथियों। अब रूस तो देखो, कृत्रिम उपग्रह को अंतरिक्ष में प्रक्षेपित करने वाला दुनिया का पहला देश रूस है। अंतरिक्ष में जाने वाला प्रथम व्यक्ति था मेजर यूरी गॉगरिन, जो रूस का था। अंतरिक्ष में तैरने वाला प्रथम व्यक्ति है एलेक्सी लेनेबो। अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम महिला कौन है? तो वेलेंटीना तेरेस्कोवा है अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम महिला। रूस के राष्ट्रपति कहाँ रहते हैं? तो क्रेमलिन में रहते हैं। रूस का राष्ट्रीय चिन्ह क्या है? डबल हेडेड ईगल साथियों। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा देश कौन सा है? रूस। सबसे लंबा नदी मुहाना ओब नदी का मुहाना है, जो रूस में है। सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो कैस्पियन सागर झील। सबसे गहरी झील कौन है? बैकाल झील। और रूस के संसद का नाम क्या है? तो ड्यूमा है। कैस्पियन सागर झील जो है ये रूस, कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, अजरबैजान और ईरान में फैला हुआ है। ओनेगा झील कहाँ पर है? तो रूस में है ओनेगा झील। और कैस्पियन सागर झील कहाँ है? तो रूस में है, कजाकिस्तान में है, तुर्कमेनिस्तान में, अजरबैजान और ईरान में लग साथियों लगती है। अब देखो बहुत सारे राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री हैं जिसके हम लोग निवास स्थान को देखेंगे। ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। तो क्रेमलिन के राष्ट्रपति रह कहाँ रहते हैं? सारे क्रेमलिन में रूस के राष्ट्रपति रहते हैं। 24 सक्सेस ड्राइव में कनाडा के प्रधानमंत्री रहते हैं। 10 डाउनिंग स्ट्रीट में ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कहाँ रहते हैं? तो 10 डाउनिंग स्ट्रीट में रहते हैं। साथियों क्रिवनील में कौन रहते हैं? क्रिवनील में तो ये इटली के राष्ट्रपति रहते हैं। और क्रेमलिन में कौन रहते हैं? तो रूस के राष्ट्रपति। लॉन्स पिनोस में मैक्सिको के राष्ट्रपति रहते हैं।
अरास एन वस्तारेन में आयरलैंड के राष्ट्रपति रहते हैं। फेडरल चांसलर में जर्मनी की चांसलर रहते हैं। बकिंघम पैलेस में ब्रिटेन की महारानी रहती है। मर्डेका पैलेस में कौन रहते हैं? तो इंडोनेशिया के राष्ट्रपति रहते हैं। एवान ए सदर में कौन रहते हैं? तो पाकिस्तान के राष्ट्रपति रहते हैं। साथियों, द लॉज में ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री रहते हैं। ब्लू हाउस में दक्षिण कोरिया के राष्ट्रपति रहते हैं। व्हाइट हाउस में अमेरिका के राष्ट्रपति रहते हैं और एलसी पैलेस में फ्रांस के राष्ट्रपति रहते हैं। साथियों, भारत के राष्ट्रपति कहाँ रहते हैं? तो राष्ट्रपति भवन में रहते हैं। आपको बताना है कि भारत के राष्ट्रपति का डिजाइन किसने किया था, कौन थे भारत के राष्ट्रपति भवन के वास्तुकार। साथियों, इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में। अब अगला प्रश्न आपका है, हाल ही में वर्ल्ड बैंक के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो अजय बंगा बने हैं वर्ल्ड बैंक के नए अध्यक्ष। देखो, अजय बंगा जो हैं ये भारतीय मूल के अमेरिकी नागरिक हैं। तो अजय बंगा का जन्म जो हुआ था वो हुआ था टेंथ नवंबर 1959 में पुणे महाराष्ट्र में हुआ था। इनके पिता का नाम था हरभजन सिंह बंगा। और साथियों, ये जो अजय बंगा हैं इन्हें 2016 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। कौन से पुरस्कार से? तो पद्मश्री पुरस्कार से। अब वर्ल्ड बैंक, तो वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन में और वर्ल्ड बैंक की स्थापना हुई जुलाई 1944 में। कब हुई? तो जुलाई 1944 में वर्ल्ड बैंक की स्थापना हुई। साथियों, एक और संस्था है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, इसका हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन में और इसकी स्थापना हुई थी दिसंबर 1945 में। और आईएमएफ के मैनेजिंग डायरेक्टर कौन हैं? तो क्रिस्टलिना जॉर्जियोवा। और वर्ल्ड बैंक के कौन बने हैं? तो अजय बंगा बने हैं, जो भारतीय मूल के अमेरिकी नागरिक हैं। अगला प्रश्न आपका है, हाल ही में किस राज्य को सबसे इनोवेटिव राज्य का दर्जा दिया गया है? तो सबसे इनोवेटिव राज्य का जो दर्जा दिया गया है ये कर्नाटक को दिया गया है। ये आपको साथियों इमेज में दिख रहा होगा, यही है साथियों कर्नाटक राज्य। कर्नाटक राज्य जो है इसकी सीमा लगती है केरल से। ये साथियों कौन सा है? तमिलनाडु है। यहाँ पर कौन सा राज्य है? तो ये आंध्र प्रदेश है और यहाँ पर साथियों तेलंगाना है। और ये कौन सा राज्य है? ये महाराष्ट्र है और यहाँ पर गोवा है छोटा सा साथियों। तो ये इत-, ये सब राज्यों से कर्नाटक की सीमा लगती है साथियों। अब देखो, ये जो रिपोर्ट आया है इनोवेटिव राज्य का साथियों, ये किसने जारी किया है? तो नेशनल मैन्युफैक्चरिंग इनोवेशन के द्वारा यह इनोवेटिव राज्य में प्रथम स्थान पर कर्नाटक है। और अगर सेकंड स्थान के बारे में बात करें तो यूनियन टेरिटरी दादर व नगर हवेली है और दूसरे स्थान पर तेलंगाना है साथियों। साथियों, दादर व नगर हवेली के स्थान पर है, दूसरे स्थान पर है और तेलंगाना है तीसरे स्थान पर साथियों। और पहले स्थान पर कौन है? कर्नाटक है।
कर्नाटक की राजधानी है बेंगलोर और बेंगलोर में इसरो का हेडक्वार्टर है। कर्नाटक के गवर्नर हैं थावरचंद्र गहलोत। कर्नाटक के मुख्यमंत्री कौन हैं? तो बसवराज बोम्मई कर्नाटक के मुख्यमंत्री हैं। कर्नाटक में राज्यसभा 12 है और लोकसभा 28 है। पुष्पगिरी वन्य जीव अभ्यारण्य, ब्रह्मागिरी वन्य जीव अभ्यारण्य, बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान, नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान कर्नाटक में है। कर्नाटक का एक गांव है मट्टूर गांव, जो भारत का एकमात्र ऐसा गांव है जहां संस्कृत बोली जाती है। ई पंचायत पुरस्कार 2022 किसको दिया गया? तो कर्नाटक को दिया गया। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कर्नाटक बना है। अलमाटी बांध कृष्णा रिवर पर स्थित है और कृष्णराज सागर बांध कावेरी नदी पर है। संतोष ट्रॉफी 2023 के विजेता कौन है? तो कर्नाटक है साथियों, संतोष ट्रॉफी 2023 के विजेता। फसल बीमा योजना पुरस्कार किसने जीता है? तो कर्नाटक ने जीता है फसल बीमा योजना पुरस्कार। और अभी मैंने तुरंत बताया कि इनो-, इनोवेटिव राज्य की सूची में कौन सा राज्य पहले स्थान पर है, तो कर्नाटक साथियों। अगला प्रश्न आपका है, हाल ही में किस राज्य के संपीति घाटी की महिलाओं के लिए इंदिरा गांधी सम्मान निधि योजना की शुरुआत हुई है? तो इंदिरा गांधी सम्मान निधि योजना की शुरुआत हुई है कहाँ पर? तो हिमाचल प्रदेश में। ये आपको मैप में दिख रहा है, यही साथियों है हिमाचल प्रदेश। तो आपको बताना है कमेंट बॉक्स में कि हिमाचल प्रदेश की सीमा जो लगती है ये कौन-कौन से राज्य से लगती है। देखो, इस योजना के तहत 18 वर्ष से अधिक उम्र के महिलाओं को प्रति वर्ष पंद्रह सौ, प्रति माह पंद्रह सौ रुपये दी जाएगी साथियों। और ये हिमाचल प्रदेश में शुरू हुआ है, तो हिमाचल प्रदेश की राजधानी है शिमला और शिमला में है केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान। साथियों, केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ है? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। और हिमाचल प्रदेश के गवर्नर हैं शिव प्रताप शुक्ल, हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं सुखविंदर सिंह सुक्खू और हिमाचल प्रदेश में राज्यसभा 3 है और लोकसभा 4 है साथियों। ग्रेट हिमालयन राष्ट्रीय उद्यान, रोहिला राष्ट्रीय उद्यान, चमेरा जल विद्युत परियोजना रावी नदी पर है, चंद्रताल झील और सूरजताल झील कहाँ पर है साथियों? तो ये हिमाचल प्रदेश में है। कोल्ड डेजर्ट जैव मंडल हिमाचल प्रदेश में है। साबरा कुड्डू जल विद्युत परियोजना पब्बर नदी पर स्थित है और हिमाचल प्रदेश में है। अज्ञात शवों की पहचान के लिए डीएनए डेटाबेस तैयार करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? तो हिमाचल प्रदेश बना है साथियों। अब अगला प्रश्न आपका है, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स के तीसरे संस्करण की मेजबानी कौन करेगा? तो साथियों इसका मेजबानी करेगा उत्तर प्रदेश साथियों। ये आपको दिख रहा है इमेज में साथियों, ये उत्तर प्रदेश आपको ऑरेंज कलर में दिख रहा होगा भारत के मैप पे। तो साथियों आपको बताना है उत्तर प्रदेश की सीमा कौन-कौन से राज्य से लगती है? इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में। अब साथियों, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम यूपी में होगा, तो वर्तमान में केंद्रीय खेल मंत्री कौन है? अनुराग सिंह ठाकुर है वर्तमान में केंद्रीय खेल मंत्री। अब उत्तर प्रदेश में होगा तो उत्तर प्रदेश की राजधानी क्या है? लखनऊ। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन हैं? तो योगी आदित्यनाथ हैं। उत्तर प्रदेश के गवर्नर कौन है? आनंदीबेन पटेल। और यहाँ पे राज्यसभा 31 है और लोकसभा 80 है। साथियों, यूपी में सर्वाधिक डिस्ट्रिक्ट है, आपको बताना है कितना डिस्ट्रिक्ट यूपी में है। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान, बखीरा वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में है? तो यूपी में है बखीरा वन्यजीव अभ्यारण्य। पीलीभीत राष्ट्रीय उद्यान यूपी में है। रामगंगा परियोजना रामगंगा रिवर पर है और यूपी में है। रिहंद परियोजना रिहंद नदी पर है और कहाँ पर है? तो यूपी में है। साथियों, एक और परियोजना है, उसका नाम है सौरिहंद परियोजना। ये सौरिहंद परियोजना किस राज्य में है? आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। अगर आपसे पूछ दे कि सौरिहंद परियोजना किस नदी पर है, तो सतलज नदी पर है। शारदा परियोजना शारदा और गोमती नदी पर है। भारतीय चीनी तकनीकी संस्थान कानपुर में है। भारतीय दलहन शोध संस्थान कानपुर में है। औद्योगिक विष विज्ञान अनुसंधान केंद्र लखनऊ में है। केंद्रीय औषधि अनुसंधान केंद्र कहाँ है? तो लखनऊ में है। केंद्रीय वनस्पति अनुसंधान केंद्र लखनऊ में है। और यूपी ने किसान की आय को दुगना करने के लिए पंचा अमृत योजना की शुरुआत की है। समग्र शिक्षा अभियान की शुरुआत कहाँ हुई है? यूपी में। साथियों, अभी मैं जो आपको बता रहा हूँ, इससे मैं वीडियो के अंत में आपसे पांच प्रश्न करूंगा और जो बच्चे साथियों उस पांच प्रश्न का सही जवाब देंगे और उनका कमेंट प्रथम स्थान पर होगा साथियों, उन्हें ट्वेंटी रुपीज़ की साथियों राशि दी जाएगी। और मैं ये भी बताऊंगा वीडियो के एंड, एंड में कि कल का जो साथियों टेस्ट था उस टेस्ट के विजेता कौन थे। और साथियों जो भी बच्चे उस टेस्ट के विजेता होंगे वो मुझे इस नंबर पे व्हाट्सअप करेंगे साथियों। तो साथियों आपको अगर जानकारी अच्छी लग रही है तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें साथियों, और बेल आइकन को दबा दें ताकि आपको डेली अपडेट मिल सके। देखो, ई वाहन अभियान के तहत सरकारी विभागों में 100% ईवी लक्ष्य बनाने का रखा है उत्तर प्रदेश ने साथियों, और उत्तर प्रदेश 2030 तक अपने सभी वाहनों को इलेक्ट्रिक वाहन में कन्वर्ट कर देगा। कब तक? तो 2030 तक साथियों। अब अगला प्रश्न आपका है, ओलंपिक पदक विजेता निजेल ओसोम ओमोस निजेल ओमोस पर 3 वर्ष के लिए प्रतिबंध लगाया गया है। यह किस, इनका संबंध किस खेल से साथियों है? निजेल ओसोम का। तो इसका संबंध है धावक से साथियों। ये आपको इमेज में दिख रहे हैं, यही है निजेल ओमोस साथियों, जिन पे 3 साल के लिए बैन लगा दिया गया है। और इनका संबंध कौन है साथियों ये? तो ये धावक हैं। कौन है? धावक। अब साथियों अगला प्रश्न हमारा है, फोर्ब्स 2023 की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया की सबसे अधिक कमाने वाली खिलाड़ी की सूची में कौन प्रथम स्थान पर साथियों हैं? तो दुनिया के सबसे अधिक कमाने वाले खिलाड़ियों की सूची में पहले स्थान पर है क्रिस्टियानो रोनाल्डो, दूसरे स्थान पर है लियोनेल मेसी, तीसरे स्थान पर है किलियन एम्बाप्पे और चतुर्थ स्थान पर है लेब्रोन जेम्स साथियों। और पहले स्थान पर कौन है? तो क्रिस्टियानो रोनाल्डो। साथियों इनका संबंध फुटबॉल से है, तो आपको बताना है इन तीनों प्लेयर का संबंध किस खेल से है। ये साथियों एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि फोर्ब्स 2023 में कौन सबसे अधिक कमाई में पहले स्थान पर है, तो क्रिस्टियानो रोनाल्डो जो फुटबॉल खेलते हैं साथियों। देखो क्रिस्टियानो रोनाल्डो साथियों कितना कमाए इन्होंने इस वर्ष में, तो साथियों 136 मिलियन डॉलर साथियों। लियोनेल मेसी ने साथियों कितना, 130 मिलियन डॉलर, किलियन एम्बाप्पे 120 मिलियन डॉलर और लेब्रोन जेम्स साथियों 119.5 मिलियन डॉलर साथियों इन्होंने कमाया है। अब कुछ महत्वपूर्ण खेल है जिनके ट्रॉफी को देखते हैं साथियों। बैडमिंटन में Nagar cup, Chadha cup, Amrit Diwan cup दिया जाता है। ब्रिज में Ram Niwas Ruia challenge gold trophy और होलकर ट्रॉफी दिया जाता है ब्रिज में साथियों। पोलो में दिया जाता है Izar cup, Prithvi Pal Singh cup, Radha Mohan cup और क्लासिक कप दिया जाता है पोलो में। और गोल्फ में Walker cup, circuit cup, Ryder cup, Dunhill cup, Prince of Wales cup किस खेल में दिया जाता है? तो गोल्फ में दिया जाता है साथियों। साथियों आज के जो हमारे टेस्ट के विजेता साथियों थे वो कौन थे? तो वो थे पिंटू सिंह साथियों जो विजेता थे। आज साथियों मैं आपसे पांच प्रश्न करूंगा जिसका जवाब देना है आपको कमेंट बॉक्स में, और जिस बच्चे का पांचों प्रश्न का जवाब सही होगा और पहला कमेंट होगा उन्हें ट्वेंटी रुपीज की राशि दी जाएगी। मैंने जो कल प्रश्न किया था वो प्रश्न था आपका विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2023 में भारत का स्थान कितना है? तो 161 है और प्रथम स्थान पर नॉर्वे है। सुजुकी मोटरसाइकिल इंडिया के नए एमडी कौन बने हैं? तो केनिची उमेदा बने हैं। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के प्रथम गवर्नर कौन बने हैं? तो सर ऑसबर्न स्मिथ साथियों बने थे। और प्रथम भारतीय गवर्नर कौन थे? तो सी डी देशमुख, चिंतामणि द्वारिकानाथ देशमुख। चौथा प्रश्न था आपका लुका ब्रिसेल का संबंध किस खेल से है? स्नूकर से है। गुरु नानक चैंपियंस ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है साथियों? तो हॉकी से है। और हॉकी के जादूगर कौन है? मेजर ध्यानचंद। खेल दिवस साथियों कब मनाया जाता है? तो आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। आज का आपका पांच प्रश्न है और जो बच्चे इस पांच प्रश्न के विजेता होंगे उन्हें ट्वेंटी रुपीज की साथियों राशि दी जाएगी। बस उनका कंडीशन ये है कि वो सबसे पहले उनको जवाब देना पड़ेगा। साथियों पहला प्रश्न आपका है जीडी बिरला ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है साथियों? और जो वीडियो वीडियो साथियों वीडियो का टाइम साथियों है वो चार फोर ओ क्लॉक में साथियों मॉर्निंग में मैं अपलोड करता हूँ ये वीडियो।
किस राज्य सरकार ने ताड़ी तस्कर के लिए बीमा योजना की शुरुआत की है? दूसरा प्रश्न आपका है, इंडोनेशिया के राष्ट्रपति का निवास स्थान क्या है? चौथा प्रश्न आपका है, अजय बंगा को पद्म श्री पुरस्कार कब दिया गया था? और संतोष ट्रॉफी 2022 के किसने जीता है? तो इस पांचों प्रश्न का जवाब देना है कमेंट बॉक्स में। ये था आज का आपका महत्वपूर्ण करंट अफेयर। जानकारी अच्छी लगी तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें साथियों, और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको डेली अपडेट मिल सके। धन्यवाद।